ओो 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 गूड मॉर्निंग फ्रॉम दादू मैं इस वक्त दादू के बाहर खड़ा हूँ और यहां पर यह साइनेज लगी यह N55 इंडस हाइवे पे कराची 328 किलोमेटर्स कोटरी या कोटरी जिसको आप बोलती है 181 किलो मेटर और 7 चरीफ 45 किलो मेटर दादू के विलॉग में मैंने आपको बताया था कि यहां पे एक खुदाबाद मस्जिद है मैं आज आपको वहां पे लेके जा रहा हूँ जिस जगह से मैं रवाना हो रहा हूँ यह सामने डिस्टिक जेल दादू है और यहां से खुदाबाद मस्जिद जो है वो 5 से 6 किलो मेटर है दादू शेहर से खुदाबाद मस्जिद का टोटल रास्ता जो है वो 10 किलो मेटर है और आप तक्रीबन ज्यादा से ज्यादा दस मिनट में वहां पहुंचाते है ये इंडस हाईवे है इंडस हाईवे के तक्रीबन टादू से निकलने के एक्जेक्ट दस किलोमेटर के बाद इसी रोड के उपर लेफ्ट साइड पे जाम मस्जद खुदाबाद आती है बाकी हिस आपको वहां पे चलके बताते है ये इस वक्त अगर आप लेफ्ट पे देखें तो आपको एक बोर्ड नजर आ रहा है खुदाबाद लिखा हुआ इसको पर ये बलू ये खुदाबाद और वो सामने आपको मस्जद के मिनार भी नजर आने शुरू हो गे है और उसका गुम जब आप मस्जद में दाखली दर्वादे की तरफ से एंटर होते हैं तो बाहर से जो बेरूनी दिवार है वहां से इस तरह की एक गली बनाए गई है और वो जो आपको मैंबर और उपर मिनार नजर आ रहे हैं ये इसका ओरीजिनल दाखली दर्वादा है ये जो दिवार है ये भी उस वक्त की है ये बाहर वाली कमपाउंट वॉल जो ये बाद में बनाई गई इसको प्रिजर्व करने के लिए और ये जो है ये दाखली दर्वादा है इसके आगे सामने एक छोड़ा सा पार्क बनाया गया है मस्चिद को बाद में तौसी दी गई है अब ये काम किस ने करवाया है जिसने भी करवाया है को बहुत ये पहरी अच्छा करवाए ये यहां पर लगता है आर्केया डिपार्टमेंट ने ही कुछ काम करवाया है इसके ओपर ये लिखावा रेस्टरेशन वर्क अफ खुदाबाद मस्जद इस इन प्रॉग्रिस खुदाबाद मस्जद जी बहाली जो कम जारी आ है इसके बेस के ओपर ये यहां पर इनों ने पार्क वगरा भी बनाया आगे यार्ड बड़ा अच्छा बना दिया है और इसका खैराद डियों था हाज़र अच्छा थो डिन्दम खैराद मस्जद दिसी वठाँ पो खैराद भी डिन्दम था है हाज़र ये इसका में दर्वादा है दाखली और ये उसी वक्त का है और उसी हालत में औरीजिनल है ये जो बाहर आपको टाइल्ज नजर आ रही है ये डिफिनल्ली बाद में लगाई गई है इसकी जब बहाली का काम शुरू हुआ है तो उस वक्त इसको फॉटिफाई किया गया है बाद में ताके ये आसार कदीमा ये अपनी असली हालत में किसी ना किसी तरीके से इसको रखा जा सके अंदर कुछ पुरानी नक्षो निगारी जो है वो आपको नजर आ रही होगी और कुछ को री फर्बिश किया गया है उसके उपर दुबारा कलम जो है वो चलाया गया है इसके चड़ने के लिए तकरीबन कोई आच से दस सीड़ियां है चबूतरे पे और उसके बाद ये आपको एक नई पेंटिंग है और एक पुरानी है ये पुरानी जो है ये आज इजिस हालत में थी उसी हालत में खड़ी हुई है और ये नई जो है ये फिर उसको री की दोबारा बनवा के यहां पे लगवाए गई है टाइल्स 100% नई है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन जो डिजाइन है वो वही रखा गया है ये दर्वादा जो आपको नदर आ रहा है ये 100% उसी वक्त का है ठीक है और इसके उपर ये बाद में वापडा की जो तखती है इ पता नहीं ये कोई मीटर का नमबर है ये क्या है ये बाद में वापड़ा वाले लिखके लगा गए और ये है खुदाबाद का मस्जिद का मनजर इसकी जो रेस्टरेशन का वर्क है जो प्रिजर्वेशन का वर्क है उसको देखके तो वाकिए सिंध आर्के अलोजी डिपा बरार रखने की कोशिश की गई है और अगर कहीं पे री पेंट किया गया है या री टाइल्ड किया गया है इसको तो उसमें कोशिश की गई है कि जो औरीजिनल उसका थीम था उसको बरार बरार रखा जाए ये जो नीचे वली फर्श की टाइल्स है ये बिलकुल औरीजिनल हैं उसी टाइम की हैं जैन्वन हैं ये जो टाईल्स लगी हुई हैं ये दूबारा से जो डिजाइन उस वक्तका था उसको कापी करके उसकी फोटो लेके उसके वबारा बनाया गया है और ये झो अंदर आपको डिजाइन नजर तो निगारी का काम है ये बिलकुल महराब की जगा है आगे अंदर आपको सामने नदर आ रही है ये महराब उसी तरह से जिस हालत में था उसी हालत में है सिर्फ नीचे टाइल लगाई गई है अल्लाओ अक्बर अल्लाओ ये देखें आप ये बिलकुल जो बैल बूटे हैं जो नक्ष निगारी का काम है ये उसी वक्त का है ये एक डोम इसका ये है और एक डोम जो है वो इसका फिर इदर छोटे वाला राइट पे है और इसी तरह का एक डोम जो है वो लेफट पे है मेन इसके तीन गुंबद हैं तीन डॉम्स हैं सेंटर वाला बड़ा है और दूसरे वाला जो है वो दोनों साइडों वाले हैं वो छोटे ये देखें उस साइड के उपर वो आपको नई पेंटिंग नजर आ रही है जबके इस साइड के उपर वही बुराने हैं और इसको उसी तरह से कॉपी करके वहां पे किया गया है एक और बात जो मज़े की अब यहां पे तो गुंबद हागए इस साइड पे अगर आप उपर देखें तो इसकी च्छत लकड़ी की हुआ करती थी ठीक है लकड़ी के इसमें तखते थी तो वो तखते तो अब उस तरह से नहीं रहे तो उनको निकाल के टी आर गाड़र उसमें लगाए गए है लेकिन कोशिश यही की गई है कि इसकी वही शेप रखी जाए जो उस वक्त लकड़ी के तखतों की हुआ करती थी यह मस्जद अगर आप आज भी आएं तो उस वक्त के कलहोडो खांदान की यादगार है जिनोंने एक वक्त में सिंद्ध के अवाम की भी खिदमत की और अपनी इसलाम की खिदमत की यह यादगार इस काइनात में छोड़ गए यह अगर आप इन टाइल्स को देखें तो आपको इन में एक हसीन सिमिट्री नजर आएगी कि उस वक्त के लोगों ने किस तरह से एक ही पैटर्न को लेके चलें और यह फिर यहाँ पे इसका महराब का बंसर Allah अजबर, Allah अजबर Allah अजबर, Allah अजबर श्हियत एक यिल्ह मुदत प्रूह . श्हियत ओिल मुह कि आलाइ इल्हा बैलालлов reg श्हियत ओiverse Python 6 अश्हिध मुहुप।ाई और what यि मुहम्म्मध कि उुह। अश्यद एन मुहम्म्द रर्यून अर्यूला बीजदियी विए मुहम्म्म्मद रर्यून श्यूला है के लल पलाए है के लल थास खर है के लल थास अलाह अप्पर लौह अच्पर ला इलाह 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 कर दो